इसके बाद 11 कोश्चन है 11 कोश्चन में आपको डेटा दिया गया है 11 बैक्स और वीट फ्लोर इच मार्क्ट 5 केजी एक्चली कंटेंस वेट और फ्लोर आपके पास बिसिकली 11 बैग है गेहूं उसमें आटा भरा हुआ है ठीक है और वीट फ्लोर भरा हुआ है 5 केजी का वेट है उसका ठीक है तो कुछ ना कुछ प्लस माइनस हो जाता है कुछ आटा निकल जाता है बार कुछ एक्ष्टा भर जाता है तो वो डेटा आपको दिया गया है फिसमें हमें पताना है कि प्रवेल्टी बताओ तो टोटल बैग सबसे पहले पता होना है चाहिए आपको कितने हैं टोटल बैग कितने हैं 11 तो प्रवेल्टी में बतानी है more than 5 kg of floor तो आपको यहां से सबसे पहले पता काउंट करना पड़ेगा कि ऐसे कितने बैग है जिनमें 5 kg से ज़्यादा वेट है तो इसको आप काउंट करेंगे तो कितने टोटल आ रहे हैं 7 आएंगे ठीक है और टोटल बैग कितने है 11 तो यहां आपका अंसर हो गया इसके बाद 12th question देखो आपके पास data दिया गया है आपकी screen पर देखी flash कर रहा है कि एक इसमें देखो पूछा गया है question में using this table find the probability of concentration of sulfur dioxide in the interval 0.12 to 0.16 देखो यहां पर दीचे से 3rd last 0.12 से 0.16 की frequency कितनी दी गई है 2 दी गई है चीक है और टोटल कितना है टोटल कितना है 30 इसका answer क्या हो जाएगा amount of sulfur amount of SO2 sulfur dioxide कितना 0.12 से कितना है 0.12 से 0.16 concentration कितनी frequency इसकी 2 अब टोटल कितना है 30 कितना आ गया है 1 upon 5 यहां आप answer हो गया आप reduce जरूर करके लिखना ठीक है cut करके जरूर लिखना यहां आप answer आ गया easy note down now you see next question question number 13 इसमें देखो इसमें data दिया गया 30 student का जिनका blood group A, B, A, B दिया गया है और A blood group है B blood group है O blood group है AB blood group है तो हमें इसमें बताना है कि probability बतानी है student has student students have AB blood group AB Blood group कितने students का है तो देखो table में इसमें बतानी है 1 upon 10, यह आपका answer हो गया, ठीक है, बहुत easy questions हैं, इसी के साथ आपकी excise है finish होती है, ठीक है, next excise next chapter start करेंगे आप मुझे comment करके बताना, आपको किस chapter की demand है, then I will make one video on that, okay, till then bye bye